करनाल के राजकीय कन्या वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय में मंगलवार को स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत स्मार्ट शिक्षा परियोजना का उद्घाटन मुख्यमंत्री मनोहर लाल द्वारा किया गया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि इस विद्यालय में स्मार्ट क्लास की सुविधा से स्कूल को अपग्रेड किया गया है। अब इसे मॉडल संस्कृति स्कूल बनाया जाएगा, जिसके लिए ये डिजर्व भी करता है। जल्द ही इसकी प्रक्रिया शुरू की जाएगी। उन्होंने कहा कि स्मार्ट सिटी करनाल में अनेक परियोजनाओं पर काम चल रहा है, कई मुकम्मल भी हुई हैं। स्मार्ट शिक्षा परियोजना भी इनमें से एक है। इसके तहत शहर के नौ स्कूलों में तिरपन क्लासरूम बनाए गए हैं और सभी में स्मार्ट क्लास की सुविधाएं आज से लाइव हो गई हैं। स्कूलों में स्मार्ट क्लास के साथ साथ बाला यानी बिल्डिंग एज लर्निंग एज के तहत कमरों की दीवारों पर विज्ञान व गणित जैसे विषयों के मॉडल बनाए गए हैं ताकि विद्यार्थी इन्हें देखकर सीख सकें। बता दें कि स्मार्ट क्लासों में इंटरैक्टिव डिस्प्ले के साथ स्मार्ट फीचर होंगे, जिसके लिए 55 इंच की बड़ी स्क्रीन लगाई गई है। हर ऐसे रूम में दो दो कैमरे व एक कंप्यूटर भी दिया गया है। इसके साथ साथ आठ स्टेम लैब व इतनी ही रोबोटिक लैब भी बनाई गई हैं। स्टेम लैब में विद्यार्थी आधुनिक शिक्षा उपकरणों से प्रैक्टिकल करेंगे, जबकि रोबोटिक लैब में किसी भी चीज का मॉडल बना सकेंगे। प्रत्येक स्मार्ट क्लासरूम के प्रवेश पर विद्यार्थियों की हाजिरी के लिए एक मशीन रहेगी, जिसमें biometric, face detection, card reader यानी तीन तरीकों से हाजिरी लगाए जाने का प्रावधान है। इन सबके अतिरिक्त प्रिंसिपल के रूम में हर क्लासरूम की मॉनिटरिंग की व्यवस्था रहेगी, जिससे प्राचार्य बैठे-बैठे स्क्रीन पर क्लास की हर गतिविधि को देख सकेंगे। प्रदेश के एकमात्र शहर करनाल में स्मार्ट शिक्षा परियोजना पर तीन करोड़ सड़सठ लाख रुपए की राशि खर्च की गई है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने विद्यालय में स्मार्ट शिक्षा परियोजना का उद्घाटन करने के बाद इसके परिसर में ही मैथमेटिकल पार्क को घूमकर देखा। इस पार्क में ज्योमेट्री के सभी कॉन्सेप्ट को थ्री डी शेप्स में बनाया गया है ताकि बच्चा एक्सपीरियंशियल लर्निंग यानी खेल-खेल में ही सीख सके। इसके पश्चात मुख्यमंत्री ने एक स्मार्ट क्लासरूम में जाकर विद्यार्थियों को स्मार्ट तरीके से करवाई जा रही पढ़ाई को देखा। स्मार्ट क्लासरूम देखने के बाद मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने स्टेम लैब में जाकर विद्यार्थियों द्वारा सिलेबस से जुड़े प्रैक्टिकल करने के लिए आधुनिक उपकरणों का अवलोकन किया। रोबोटिक लैब को भी देखा। इसके बाद उन्होंने प्राचार्य रूम में जाकर जलपान किया और स्कूल के विकास को लेकर चर्चा की, जिसमें उन्होंने कहा कि अब यह विद्यालय मॉडल संस्कृति के रूप में विकसित किया जाएगा। इस अवसर पर उन्होंने स्वच्छता पर आधारित एक गीत की भी लॉन्चिंग की। इस मौके पर योगेंद्र राणा, उपायुक्त निशांत कुमार यादव, एसपी गंगाराम पुनिया, मेयर रेणु बाला गुप्ता, पूर्व जिला अध्यक्ष जगमोहन आनंद व शमशेर नैन आदि मौजूद रहे।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.